मोनिका गुप्ता का नमस्कार। पति पत्नी में झगड़ा क्यों होता है? ये जो शादियां हैं ना, जितनी भव्य होती जा रही हैं, रिश्ते उतने ही जर्जर। पर कभी आपने जानने की कोशिश की है कि आखिर ऐसा होता ही क्यों है, इसकी वजह क्या है? चलिए आज मैं इसी बारे में एक कहानी सुनाती हूँ। ये प्रेरक कहानी मैंने नेट पर पढ़ी थी और यकीन मानिए इस कहानी ने मुझे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया। कहानी कुछ ऐसे है, संत कबीर रोज सत्संग किया करते थे। दूर दूर से लोग उनकी बात सुनने आया करते थे। एक दिन सत्संग खत्म हुआ पर एक आदमी बैठा ही रहा। कबीर जी ने इसका कारण पूछा तो वो बोला, मुझे आपसे कुछ पूछना है। कबीर जी ने कहा, हाँ पूछो, क्या बात है? तो उस आदमी ने बोला, मैं गृहस्थ हूँ, मैं जानना चाहता हूँ मेरे घर पर झगड़ा क्यों होता है और वो दूर कैसे हो सकता है। तो कबीर जी उसकी बात सुनकर थोड़ी देर चुप रहे। फिर उन्होंने अपनी पत्नी को आवाज देकर कहा, जरा लालटेन तो जलाकर लेके आना। कबीर जी की पत्नी लालटेन जलाकर ले आई। वो आदमी हैरान होकर देखता रहा और सोचने लगा, अरे इतनी दोपहर को कबीर जी ने लालटेन क्यों मंगवाई? थोड़ी देर बाद कबीर जी ने अपनी पत्नी को फिर से आवाज दी और बोला, कुछ मीठा दे के जाना। इस बार उनकी पत्नी मीठे की बजाय नमकीन देकर चली गई। अब वो आदमी सोचने लगा, इस घर के लोग तो बहुत अजीब हैं, दिन में लालटेन मंगवा रहे हैं और मंगवा रहे हैं मीठा, आ रहा है नमकीन। तो वो कबीर जी से बोला, जी मैं तो चलता हूँ। कबीर जी ने पूछा, क्यों, आपको क्या अपनी समस्या का समाधान मिला या अभी भी कुछ संशय बाकी है? तो वो बोला, क्या समाधान? मेरी समझ में तो कुछ नहीं आया। तब कबीर जी ने उसे कहा, जैसे मैंने लालटेन मंगवाई तो मेरी घरवाली कह सकती थी कि तुम सठिया गए हो, इतनी दोपहर को लालटेन की क्या जरूरत है। लेकिन उसने सोचा कि जरूर किसी काम के लिए मंगवाई होगी, इसलिए उसने मुझे टोका नहीं। वहीं जब मैंने मीठा मंगवाया तो वो नमकीन देकर चली गई, है ना। हो सकता है घर में कोई मीठी वस्तु हो ही ना। यह सोचकर मैं चुप रहा। इसमें तकरार क्या? आपसी विश्वास बढ़ाने और तकरार में ना फंसने से विषम परिस्थिति अपने आप दूर हो गई। वो आदमी बहुत हैरान हुआ। वो समझ गया कि ये सब कबीर जी ने उसे बताने के लिए ही किया था। कबीर जी ने फिर उसे कहा, देखो भाई, गृहस्थी में आपसी विश्वास से ही तो तालमेल बनता है। आदमी से गलती हो तो औरत संभाल ले, औरत से कोई गलती हो जाए तो पति उसे नजरअंदाज कर दे। यही गृहस्थी का मूल मंत्र है। कुछ इस तरह से मैंने अपनी जिंदगी आसान कर ली, कुछ अपने अंदाज से तो कभी कुछ बातों को नजरअंदाज करके। तो क्या सोचा जी, मैं आपसे ही पूछ रही हूँ, अजी मिलजुल कर रहिए, प्यार से रहिए।
एक ना मैंने बहुत खूबसूरत सी बात पढ़ी थी, अपनी गृहस्थी को कुछ इस तरह से बचा लिया, कभी आंखें दिखा दी, कभी सिर झुका लिया, आपसी नाराजगी को कभी लंबा चलने ही नहीं दिया, कभी वो हंस पड़े तो कभी मैं मुस्कुरा दी। रूठ कर बैठे रहने से, रूठ कर बैठे रहने से भला घर कब चलते हैं, कभी उन्होंने गुदगुदा दिया, कभी मैंने मना लिया। खाने पीने पर, खाने पीने पर झगड़ा कभी होने ही नहीं दिया, कभी गरम खा लिया तो कभी बासी को स्वाद लेकर खा लिया। पति हो या पत्नी, महत्व में कोई कम नहीं, कभी खुद डॉन बन गए, कभी उन्हें बॉस बना दिया। और हम क्या करते हैं, हम तो झगड़ा हुआ तो बस प्यार खत्म, क्यों ना हम प्यार से ही झगड़े को खत्म कर दें। तो क्या सोचा अजी, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, अपनी जिंदगी को बेहतर बनाइए। कल फिर मिलूंगी एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक बाय।